फ्रेंड्स राइट इन्फॉर्मेशन के साथ रियल वीडियो लेके आया हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपका मोबाइल में नेटवर्क का प्रॉब्लम है, नेट स्लो है, नेट सही तरीके से नहीं आता है, अप डाउन होता है, यानी नेटवर्क रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में मैं आपको एक APN बताने वाला हूँ। इस APN को अगर आप यूज़ करेंगे तो आपका मोबाइल में नेटवर्क रिलेटेड कोई भी दिक्कत हो वो सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो को आप फर्स्ट टू लास्ट तक देखिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल रहे। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स सेटिंग्स करने से पहले एक बार internet speed को चेक कर लेते हैं, फिर सेटिंग्स करने के बाद internet speed को चेक करेंगे। तो इसको चेक करने के लिए इस एप्लीकेशन में आना होगा और आने के बाद इसमें गो का जो ऑप्शन है इसमें क्लिक कर देना और क्लिक करते ही आपको इस टाइप से थोड़ा प्रोसेसिंग होगा और प्रोसेसिंग होकर आपको बताएगा कि आपका
internet speed कितना है, डाउनलोडिंग स्पीड कितना है, अपलोडिंग स्पीड कितना है, इस टाइप से दिखाता है। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरा जो सेटिंग्स है, सेटिंग्स ऑलरेडी मतलब हाँ हाई प्रोफाइल में है, मतलब internet speed बहुत ही सही से काम कर रहा है। तो भी जो भी सेटिंग्स में बताऊंगा उसमें और भी स्पीड होगा, आप देख सकते हो और भी स्पीड होगा। तो इधर देख सकते हो 48.5 आया है। तो हम लोग सेटिंग्स कर लेते हैं। तो सेटिंग्स करने के लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के ऑप्शन में। तो सेटिंग्स के ऑप्शन में मैंने क्लिक कर दिया। तो क्लिक करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क्स, तो इसी ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस टाइप से दिखेगा और इसमें आपका जो भी SIM कार्ड है, एयरटेल हो, जियो हो या VI का हो, तो आप SIM को सिलेक्ट कर लीजिए। तो SIM सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से आएगा। तो इसमें से आप देख सकते हो एक्सेस पॉइंट नेम, तो इसी ऑप्शन को आपको चूज कर लेना है। तो चूज करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से आएगा। इधर आप देख सकते हो कि मेरा जियो का APN ऑलरेडी सेट है, तो मैं न्यू से एक APN बनाऊंगा। तो इसको बनाने के लिए देख सकते हो प्लस का सिंबल है ऊपर, तो उसमें क्लिक करना होगा और किसी किसी मोबाइल में नीचे भी प्लस का सिंबल रहता है, यानी आपको प्लस का सिंबल में क्लिक करके इस टाइप से एक फॉर्म आएगा जिसमें डिटेल्स आपको पुट करना होगा, पुट करके आपको सेव करना होगा। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत सारा डिटेल्स आपको देना होगा, तो आप कैसे देंगे? तो फ्रेंड्स देखिए इसमें पहले तो आपका इधर ऑप्शन है नेम का, तो नेम पे आपको क्या टाइप करना है। तो फ्रेंड्स देखिए मैं जिस तरीके से टाइप करूंगा सेम टू सेम आपको करना है। देखिए इसमें आपको टाइप करना होगा speed board A I ultra five G. तो फ्रेंड्स इसमें स्मॉल और जो कैपिटल है वो आपको सेम टू सेम टाइप करना होगा। तो टाइप करने के बाद ये हो जाएगा। फिर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा APN का, तो APN में आपको टाइप करना होगा S B at the rate जो भी आपका SIM कार्ड हो, अगर जियो है तो जियो फाइव जी कीजिए, अगर एयरटेल है तो एयरटेल फाइव जी कीजिए, और अगर VI का है तो S B at the rate B I five G, इस हिसाब से आपको टाइप करना होगा। तो फ्रेंड्स देखिए मेरा जो SIM है जियो का है, तो इसलिए मैं S B at the rate Jio five G किया है। तो कर दिया। फिर आपको प्रॉक्सी पोर्ट इसमें नॉट सेट रहने देना है। फिर यूज़र नेम जो है, यूज़र नेम में आपको जस्ट टाइप करना है S B twenty twenty three, इस हिसाब से आपको टाइप करना है, सब स्मॉल में होगा एस बी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। फिर आपको पासवर्ड में कुछ नहीं करना है। फिर आपको सर्वर, सर्वर में आपको टाइप करना होगा W W W dot Google dot com, तो इस हिसाब से आपको टाइप कर देना है। फिर M M S C not set, M M S proxy not set, M M S port not set, फिर आपको एम सी सी और एम एन सी एक कोड रहेगा, इसी को ही रहने दीजिए, ये आपका एरिया कोड है, इसको आपको मतलब चेंज करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। फिर ऑथेंटिकेशन टाइप इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और जो नीचे वाला ऑप्शन है पेप और चेप, तो इसी ऑप्शन को आपको चूज कर लेना है। हो गया। APN टाइप इसमें कुछ नहीं करना है। फिर APN प्रोटोकॉल इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप से नीचे ऑप्शन मिलेगा I P B four slash I P B six, तो इसी ऑप्शन को आपको चूज करना है। अगर बाय डिफ़ॉल्ट रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसी ऑप्शन में रहने दीजिए। तो फ्रेंड्स ये हो गया। फिर आपको APN रोमिंग प्रोटोकॉल इसमें भी आपको same I P B four slash I P B six, तो इसको चूज़ कर लीजिए। तो चूज़ करने के बाद हो गया। फिर आपको नीचे आना है और देखिए इसमें एक ऑप्शन है बी आर आर, और बी आर आर जो है फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्लिक करने के बाद नॉट स्पेसिफाइड इस ऑप्शन में टिक रहेगा, तो आपको अनटिक कर देना है। और अनटिक करने के बाद इसमें जितना भी बी आर आर है सभी बी आर आर को आपको टिक कर लेना है, जितना है नॉट स्पेसिफाइड के नीचे से, मतलब एल टी ई से लेकर जितना भी बी आर आर है सभी को आप ठीक कर लीजिए। और फ्रेंड्स देखिए बहुत सारे ऐसे मोबाइल है जिसमें मल्टीपल बी आर आर सपोर्ट नहीं करता है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, इसमें जो एल टी ई का ऑप्शन है जो फर्स्ट में ही है एल टी ई का ऑप्शन, तो इसी ऑप्शन में ओनली आपको टिक करना है और टिक करके सेव करना है। तो फ्रेंड्स देखिए सब कुछ हो गया। मेरा जो मोबाइल इसमें मल्टीपल बी आर आर सपोर्ट करता है। फिर इसको टिक करने के बाद आपको बैक आना और बैक आने के बाद हो चुका है, नीचे आपको कुछ नहीं करना है, कंप्लीट हो चुका है। अभी जो राइट क्लिक है आप देख सकते हो ऊपर, उसमें क्लिक करके इसको सेव कर लेना है। सेव हो चुका है, अभी देखिए सेव हो चुका है। तो इसमें speed bot A I ultra five G इस ऑप्शन में टिक करके आप ग्रीन करवा लीजिए, यानी इसको अप्लाई कर लीजिए। तो अप्लाई हो चुका है और अप्लाई होने के बाद आपका जो मोबाइल है, मोबाइल को आप एक बार रीस्टार्ट कीजिए। रीस्टार्ट करने के बाद आप जो internet speed है, स्पीड को आप चेक करके देखिएगा, आपका जो internet speed है पहले से बहुत ज़्यादा होने वाला है। और फ्रेंड्स देखिए मेरा जो इंटरनेट कनेक्टिविटी था ऑलरेडी फर्स्ट था, तो भी पहले जितना था उससे ज़्यादा हो चुका है। अभी देख सकते हो मेरा अभी तो 50 से भी प्लस होगा, पहले तो आपको पता ही होगा कि फोर्टी एट था, अभी देखिएगा 50 से ऊपर रहेगा, देखिए 54.3 हो चुका है। तो इसी तरीके से आप भी इस टाइप का सेटिंग्स करके आपका मोबाइल में internet speed को ज़्यादा कर सकते हो और जो नेटवर्क रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम हो उसको आप सोल्व कर सकते हो। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.